Hello everyone, welcome to this channel. तो आज मैं आपके लिए decorative tray ideas लेकर आई हूँ जो आप भी बना के अपने घर को सजा सकते हैं। So before start the video, subscribe this channel and press the bell icon button for the notification. तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट ट्रे के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक ये कार्डबोर्ड। ये काफ़ी मोटा कार्डबोर्ड है, लेकिन यहाँ बीच में इसके एक लाइन आ रही है, इसकी वजह से मैं इसके ऊपर एक और कार्डबोर्ड स्टिक करूँगी। आप चाहें तो आप वो पतला वाला कार्डबोर्ड जो आता है वो ही डबल करके स्टिक कर सकते हैं। यहाँ ये मैंने थोड़ा थिक रखा है इसको। ग्लू तो मैंने लगा दिया है, लेकिन उसके बाद मैं मास्किंग टेप लगा के भी इसको सिक्योर कर दूँगी। फिर दोबारा इसके ऊपर मैंने ग्लू लगाया है और इसके ऊपर एक बर्लैप का क्लॉथ जो है मेरे पास रखा हुआ था वो मैंने इसके ऊपर स्टिक कर दिया है। और फिर इसकी साइडें जो हैं मैं कट करके इसको भी ग्लू गन की हेल्प से स्टिक करते जाऊंगी वन बाय वन। इसको बिल्कुल गोलाई में हमने स्टिक करना है। अगर हम ये कट नहीं लगाते हैं तो ये फैब्रिक में जो है झोल आ जाएगा, लेकिन हमें झोल नहीं लाना, इसलिए हम ये इस तरह कट लगा के इसको स्टिक करेंगे। और जहां हमने कट लगाए हैं उसी साइड पे हम एक और फैब्रिक जो है थोड़ा छोटा कट करके उसे भी ग्लू से स्टिक कर देंगे। ये इस तरह दोनों साइड से कवर हो जाएगा। उसके बाद मैंने यहाँ ले ली है कुछ पॉप्सिकल स्टिक। स्टिक को बीच में से कट कर लिया है। ग्लू गन की हेल्प से मैं यहाँ साइड पे थोड़ा थोड़ा गैप छोड़ के इन स्टिक को स्टिक करते जा रही हूँ। जब ये स्टिक हो जाएंगी तो मैंने यहाँ ले ली है जूट रोप। ये जूट रोप की मैं एक ब्रेड बना लूँगी ताकि ये मुझे काफ़ी थिक रोप मिल सके। और इसको थिक रोप को मैं यहाँ पर पूरे सर्कल पे स्टिक कर दूँगी। मैंने इतनी बड़ी ही रोप बनाई थी और ये ग्लू गन से ही स्टिक होगी। पॉप्सिकल स्टिक यहाँ पर थोड़ी हिल झुल रही थी, तो ये अब मैंने ये मोटी सी रोप लगा दी है, तो यहाँ पर ये थोड़ी सिक्योर हो गई है। अब सिंगल रोप ली है मैंने और यहाँ पर इसको इस तरीके से लगाती जा रही हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ही इसको लगा के इसको सिक्योर कर दिया है। उसके बाद हम यहाँ ट्रे के नीचे जो है कुछ मोटे बीड्स लगाएंगे। अगर आपके पास कोई कैप हो, बोतल के कैप वगैरह, आप वो भी लगा सकते हैं। मेरे पास नहीं थे तो मैंने ये बीड्स लगाए हैं ताकि ये अगर नीचे से कोई पानी वगैरह इसके ऊपर टच हो तो ये ख़राब ना हो। उसके बाद मैंने यहाँ ऊपर भी रोप जो है इसके लगा दी थी और मेरे पास कुछ बीड्स थे वो मैंने पॉप्सिकल स्टिक के ऊपर बीड्स भी लगा दिए थे। तो यहाँ पर ये ट्रे बन के रेडी हो गई है। आप ये decorative tray कहीं पर भी सेंट्रल टेबल पे रख सकते हैं, डाइनिंग टेबल पे रख सकते हैं, या इसे कहीं पर भी ऑर्गेनाइज़र की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें छोटे छोटे आप शोपीस रख सकते हैं, कैंडल रख सकते हैं और इसको डेकोरेट कर सकते हैं। अगर आपको ये ट्रे आइडिया अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
सेकंड ट्रे बनाने के लिए मैंने फिर अगेन वही थिक वाला कार्डबोर्ड लिया है और इसे इस तरीका ओवल शेप में कट कर लिया है। इसके ऊपर मैं यहाँ पर फैब्रिक स्टिक करूँगी। ये मैं फैब्रिक ग्लू ही यूज़ कर रही हूँ। पूरे पे ग्लू लगाकर हम इसके ऊपर ये फैब्रिक स्टिक कर देंगे। बाकी बचे हुए फैब्रिक पे कट लगाएंगे और ये कट लगा के इस फैब्रिक को भी मैं फैब्रिक ग्लू से ही स्टिक करूँगी। इसे ग्लू गन से स्टिक नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये फैब्रिक ग्लू से आसानी से स्टिक हो जाएगा। ये ट्रे हम डेकोरेशन पर्पस के लिए यूज़ करेंगे, यानी कि इसे किस कहीं पर रखने के लिए यूज़ कर सकते हैं। कैजुअल यूज़ हम इसे नहीं कर सकते। अब मैंने एक और फैब्रिक कट किया है ओवल की शेप में, थोड़ा छोटा है। इसे भी मैं फैब्रिक ग्लू से पीछे की साइड पे स्टिक कर दूंगी और इसको पूरा कवर कर दूंगी कार्डबोर्ड को। इस तरह के ट्रे बनाने के लिए आपके पास अच्छे प्रिंट का फैब्रिक होना चाहिए, कार्डबोर्ड होना चाहिए। आप इस तरह के ट्रे बआसानी घर में बना लेंगे और इसे डेकोरेटिव पर्पस के लिए यूज़ भी कर सकते हैं। आपके होम डेकोरेशन में ये काफ़ी काम आने वाली हैं। फैब्रिक स्टिक करने के बाद मैंने यहाँ पर ये एक ही साइज़ में ये कार्डबोर्ड कट कर लिया है लंबाई में। इसके अलावा ये थोड़ा छोटा पड़ रहा था तो मैंने यहाँ पर इसको जॉइंट किया है दो कार्डबोर्ड को आपस में। जॉइंट करने के बाद हम इसे थोड़ा रोल कर लेंगे ताकि ये आराम से स्टिक हो सके। ये कार्डबोर्ड हम ट्रे के साइड में लगाएंगे, तो मैं यहाँ पर इसीलिए इसे रोल कर रही हूँ। मैंने इसे अच्छी तरीके से जो बीच में जॉइंट था पहले उसको मैंने अच्छी तरीके से सुखा लिया है। जब मैंने इसको रोल किया है, रोल करने के बाद मैंने यहाँ yarn ले लिया है येलो कलर का, फैब्रिक से मिलता जुलता है ये। इसके बाद हम इस yarn को इस पूरे कार्डबोर्ड पे जो है रैप करते जाएंगे। ये थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, यहाँ पर आपको थोड़ा टाइम लग सकता है इसको रैप करने में, लेकिन आप परेशान मत होइए क्योंकि जब इसका आउटकम निकल कर आएगा तो वो बहुत ही अच्छा होगा। मैंने कहीं कहीं बीच में ग्लू लगा दिया था और इसे काफ़ी देर तक मैं रैप करती रही। जब ये रैप हो गया फिर मैं यहाँ ग्लू गन की हेल्प से यहाँ पर इस कार्डबोर्ड के साइड में इसको स्टिक करते जाऊँगी। ये कितनी प्यारी और सिंपल सी ट्रे बनकर रेडी हो रही है। यहाँ पर जब मैं इसको लगा रही थी तो मुझे काफ़ी खुशी हो रही थी क्योंकि इसका कलर भी काफ़ी खिला खिला सा आ रहा था। जब आपके पास अच्छा फैब्रिक हो तो आप इसे बनाइए और उसी कलर का आपने yarn लेना है जो आपने साइड पे कार्डबोर्ड पे आप रैप करेंगे, उसी कलर का लेना है जिस कलर का आप फैब्रिक लेंगे। और फिर इसे अच्छी तरीके से आपने ग्लू गन से स्टिक कर देना है। आप यहाँ पर स्ट्रॉन्ग ग्लू ही यूज़ कीजिएगा, आप यहाँ फैब्रिक ग्लू यूज़ नहीं कर सकते। ये कार्डबोर्ड है, आपने साइड है इसकी थोड़े स्ट्रॉन्ग ग्लू से ही स्टिक करनी है।
मैं जब भी मार्केट जाती हूँ तो जो भी अच्छे प्रिंट का फैब्रिक जो कि सस्ता भी मिल रहा हो वो बाय कर लेती हूँ ताकि मैं अपने DIY में यूज़ कर सकूँ। अगर आपका माइंड क्रिएटिव हो तो आपकी नज़र हमेशा ऐसी चीज़ों पर रहती है जिससे आप कुछ ना कुछ बना सकते हैं, कुछ ना कुछ क्रिएट कर सकते हैं। क्रिएटिव माइंड के लोग जो होते हैं वो ज़्यादातर कबाड़ जमा करते हैं और उससे अच्छी अच्छी चीज़ें बना लेते हैं। तो इस ट्रे में सिर्फ हमने कार्डबोर्ड यूज़ किया है, फैब्रिक यूज़ किया है और yarn यूज़ किया है और ग्लू यूज़ किया है और ये बहुत ही ज़बरदस्त सी ट्रे बन के रेडी हो गई है। इसे हम सेंटर टेबल और डाइनिंग टेबल पे अपने डेकोर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। आपको इन दोनों में से कौन सी ट्रे अच्छी लगी है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।